जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल।
मैं हूं राजेश। पहले दोस्तों वीडियो देख लेते हैं, आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब नहीं किया साथ में सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
Di Satnam Singh, 31enne bracciante che veniva dall'India.
Italy की वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी ने Ek Indian वर्कर Italy में उसकी डेथ हो गई, उसके ऊपर एक स्टेटमेंट जारी की है और कंडेम की है, जिस पे सारी की सारी इटालियन पार्लियामेंट जो है वो खड़ी हो गई।
देखो इसमें मैसेज है।
That is the power of India, that is the power कि इंडिया की इतनी ताकत है अब उनके अंदर।
एक मैं लीडर का सुन रहा सी, मुस्लिम मम्मा को बड़ी तवक्को, तो तुम हो कौन? तुम तो अपने बच्चे नहीं पाल पा रहे।
शायद आइडेंटिटी क्राइसिस है। आइडेंटिटी क्राइसिस आपको आगे नहीं बढ़ने देता और यही हाल कुछ पाकिस्तानियों का भी है कि हम लोग हमेशा अपनी ज़ुबान के हवाले से भी बड़ा कंफ्यूज रहते हैं।
Hundreds of people demonstrated in Latina, south of the Italian capital Rome, against the failure of employers.
लेकिन इटालियन प्राइम मिनिस्टर का पार्लियामेंट के अंदर बोलना, पार्लियामेंट का वहां पे खड़े होना, आ, उन लोगों के हक में और उन लोगों के लिए बोलना, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी चीज़ है। इसका ताल्लुक इंडिया और Italy के ताल्लुकात से है।
हमेशा वो ख्वाहिश करते थे Pakistan श्रीलंका बन जाए। आज चीमा साहब कीनिया के अंदर एक नया ड्रामा हुआ है, वहां आईएमएफ की मदद से जो बजट बनाया गया, जब टैक्स बढ़ाए गए तो उन्होंने अपनी पार्लियामेंट की बिल्डिंग को आग लगा दी है।
जी। कि अगर उनका एक वर्कर Italy में किसी वजह से मारा गया तो वहां पे वजीर आजम को खड़ा हो पार्लियामेंट के अंदर।
हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। Italy में 31 वर्षीय एक भारतीय वर्कर ने इलाज के अभाव में दम तोड़ दिया तो पूरे Italy ने इस भारतीय वर्कर के लिए प्रदर्शन शुरू कर दिए। आरोप फार्म मालिक पर लगा, जिसने उसका हाथ काटने के बाद उसे रोड पर छोड़ दिया था। रोम के नजदीक लोजियो में सब्जी के एक खेत में काम करते हुए सतनाम सिंह का हाथ भारी मशीन में आकर कट गया था। अब इस मौत को लेकर Italy की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी ने संसद में शोक व्यक्त किया है। इस पूरी घटना ने Italy ही नहीं पूरी दुनिया को झंझोड़ कर रख दिया है। विरोध प्रदर्शन का दौर चल निकला और प्रदर्शनकारियों ने फार्म मालिक के खिलाफ कड़े कदम उठाने की मांग की। भारत ने भी Italy को जन भावनाओं से अवगत कराया। मेलोनी ने इटालियन पार्लियामेंट में इस मुद्दे को उठाया और मृतक मजदूर सतनाम सिंह के प्रति संवेदना व्यक्त की। मेलोनी ने सतनाम सिंह को अमानवीय कृत्यों का शिकार बताया और कसम खाई के दोषी को बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा, यह अमानवीय कृत्य है।
Italy की वजीर आजम जॉर्जिया मेलोनी ने Ek Indian वर्कर जिसका नाम सतनाम सिंह था, Italy में उसकी डेथ हो गई, उसके ऊपर एक स्टेटमेंट जारी की है और कंडेम किया, जिस पे सारी की सारी इटालियन पार्लियामेंट जो है वो खड़ी हो गई and this and the parliament supported Italian prime minister. That is the power of India, that is the power कि इंडिया की इतनी ताकत है अब उनके अंदर कि अगर उनका एक वर्कर Italy में किसी वजह से मारा गया तो वहां पे वजीर आजम को खड़ा हो पार्लियामेंट के अंदर। अब ये जो इंडियन माइग्रेंट वर्कर जो था, जिसको बेसिकली छोड़ दिया गया, वो इसकी उम्र को थर्टी वन ईयर्स के करीब बताई जाती है और इसका दायां बाजू जो है वो एक फार्म में, एक खेत में काम करते करते जिसको वो कहते हैं ना, ज़ख्मी हो गया और उसके ऊपर एक प्लास्टिक रैपिंग मशीन जो होती है जो किसी खेत में थी उसमें वो आ गया और वो पहले तो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल रहा, उसके बड़े मसले मसाइल रहे, लेकिन बाद में उसकी उस चीज़ से जान चली गई। अब हुआ ये है कि जितने भी माइग्रेंट वर्कर्स हैं वहाँ पे Italy के अंदर, वो सारे इकट्ठे हो गए, उन्होंने प्रोटेस्ट करने शुरू कर दिए। इवन के इटालियन जो स्टेट ब्रॉडकास्टर है, ठीक है जी, उसने भी ये कहा कि कि वो जो एक प्लास्टिक रैपिंग मशीन थी जिसको एक ट्रैक्टर जो है वो टो कर रहा था, वो उसके दाएं बाजू पे वहां पे वो लगी और उसका वो जो है वो ज़ख्मी हुआ and then later on he passed away. अब ये इमेजिन करें, फिर उसको जो है लड़के को लोड किया गया, रास्ते में किसी जगह पे उसके घर के करीब छोड़ दिया गया, उसका ध्यान नहीं किया गया। तो वो जितने भी और उसका मज़े की बात है कि जो उसकी सुनने में आ रहा है कि वेरी शॉकिंग कि उसका जो बाजू है वो जो वेजिटेबल्स कलेक्शन बॉक्स होता है उसमें छोड़ दिया गया। सो ये चीज़ें जो हैं ये बताती हैं कि एक तो ज़ाहिर बात है this is an inhuman treatment, कोई ऐसा ट्रीटमेंट नहीं कर सकता दुनिया के किसी मुल्क में भी, लेकिन समहाउ ये माइग्रेंट वर्कर्स के साथ पूरी दुनिया में हो रहा है। इस पे सुना इन्वेस्टिगेशन भी शुरू हो गई है और और सुनने में आ रहा है कि इसमें बहुत सारे लोग जो है वो इन्वॉल्व होंगे, उनको सजाएं दी जाएंगी। सिंह जो है उसका कोई रेगुलर कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, ना ही कोई उसके पास रेजिडेंस परमिट था, और लेकिन वो उस कंपनी में काम कर रहा था दो सालों से। और सुनने में आया कि जो लॉयर्स हैं अब वो एक्टिव हो गए हैं उस कंपनी की। ज़ाहिर बात है वो जान खलासी कैसे होगी, अब इतने बड़े पैमाने पे ग्लोबल स्केल पे इस मसले को उठाया गया है। और इंडियंस ने कहना शुरू कर दिया है कि हम यूरोप में काम करने आते हैं, मरने नहीं आते।
ये देखें, ये है पावर इंडियंस की। और इस चीज में देखें कि वो सारे के सारे इकट्ठे हो गए, हजारों इंडिया जो इंडियन वर्कर्स हैं Italy में इकट्ठे हो गए जब ये वाकया पेश आया। हजारों की तादाद में बहुत बड़ी बात होती है। और ये समझ लें कि जिसे वो कहते हैं ना, बहुत सारे खेतों में काम करते हैं, पोर्चुगल में भी करते हैं, स्पेन में भी करते होंगे, Italy में भी करते होंगे। डिफरेंट जिसे कहते हैं ना, पंपकिन्स के खेत होते हैं, बीन्स के, टमाटोज के, चेरीज के, इन सब के जो है वो जो खेत होते हैं वहाँ पे वो जाते हैं, काम करते हैं। और उनकी जारी बात है जो हालत है वो कोई इतनी ज़्यादा बेहतर नहीं होती, जिस तरह मैंने बताया कि उनके कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते, ठीक है जी। इनको तकरीबन किसी को 20 यूरो दिन के मिलते हैं, किसी को 30 यूरो, किसी को 40 यूरो, और इनको 14-14 घंटे काम करना पड़ता है Italy के अंदर की मैं आपको बात बता रहा हूँ। अब आपको पता है जो जॉर्जिया मेलोनी है, जो इटालियन प्राइम मिनिस्टर हैं, she is a far right, और वो ऑलरेडी इस काम पे लगी हुई हैं कि जो अनडॉक्यूमेंटेड माइग्रेंट्स हैं उनकी तादाद कम की जाए। यही वजह है शायद कि एक इनह्यूमन ट्रीटमेंट जो है वो नज़र आ रहा था, और वो बेसिकली सपोर्ट कर रही हैं लीगल माइग्रेशन को, कि लोग लीगली जो हैं वो Italy आए, इलीगल लोग लीगल वहां पे ना आए, ठीक है जी। अब सुनने में आ रहा है कि Italy कहता है कि तकरीबन साठ हजार के करीब अनडॉक्यूमेंटेड वर्कर्स हैं, ठीक है जी, जिनको आइडेंटिफाई किया गया है पिछले साल के अंदर, डेढ़ साल के अंदर। और इसी तरह आ, लेकिन Italy की जो बहुत सारे और अदारे हैं वो कहते हैं कि ये नंबर तकरीबन सवा दो लाख, ढाई डेढ़ लाख के करीब है, लेकिन ज़्यादातर का जो काम है वो सीजनल एग्रीकल्चर वर्कर है, इनके कॉन्ट्रैक्ट कोई नहीं होते इतने लंबे चौड़े, और सब के सब मेजॉरिटी Pakistan, Italy, बांग्लादेश, नेपाल, इन इलाकों से आते हैं अनडॉक्यूमेंटेड ये ये फॉरेनर्स हैं, और पर्टिकुलरली इनमें फीमेल वर्कर्स की भी बड़ी तादाद है। अब मज़े की बात है, अगर देखा जाए तो यूरोप के अंदर ये मसला है, ये मसला मौजूद है, लेकिन लोग इस पे इतना ध्यान नहीं देते। उसकी वजह यह है कि लोग आते हैं काम करने, लोगों को पेपर्स चाहिए होते हैं, लोग चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगियां बेहतर हो जाएं। यहाँ की जो हुकूमतें हैं वो भी खामोश हैं, उनको सब पता है, लेकिन वो खामोश हैं क्योंकि उनको सस्ती लेबर चाहिए होती है।
थैंक यू दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो दोस्तों यहाँ पे समाप्त करेंगे, आपसे विदा लेंगे, मिलेंगे और अपने वीडियो में आपके साथ। टिल देन, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।